दोस्तों ये है OnePlus Buds का successor version OnePlus Buds Z2 अब design जो है वो थोड़ा different है real life images है जो सामने आ चुकी है specification भी काफी सारी है वीडियो को फटाफट से like और share कर दीजे और बात करते हैं OnePlus Buds Z2 के बारे में सबसे पहले design की बात करते हैं तो जो previous थे OnePlus Buds उनसे थोड़ा सा different है काफी यहाँ पर बहुत जादा change नहीं है थोड़ा सा change किया गया है design को और अब आप देख सकते हैं कि each जो earbuds है उन पर आपको mic मिल जाता है दो sensors मिल जाते है ear dip जो है वो छोटी है और जो charging case है उसको भी I think थोड़ा सा wide किया गया है वहाँ पर आपको एक LED मिल जाती है जिससे कि आप charging की information ले सकते है अगर वो green है तो means charge है और जैसे ही वो orange या अलग कोई color में है तो means वहाँ पर charging की ज़रुरत है और case पे ही आपको type C का option मिल जाता है case में ही आप इने obviously charge करेंगे और अगर हम बात करें तो TWS earbuds है जो की in-ear design के साथ है silicon ear tips आपको मिल जाती है multiple cutout दिये गए है each earbuds में जो auto wear detection के लिए दिये गए है means जैसे ही आप case को open करके इनको use करते है तो अगर आपके smartphone में bluetooth बगरा on है तो ये directly pair हो जाएंगे आपको बार-बार pair करने की ज़रुरत नहीं है तो ये एक अच्छी बात है ये एक अच्छा add-on है अगर हम बात करें बाकी specification की तो OnePlus Buds Z2 में आपको Bluetooth 5.2 मिल जाएगा connectivity के लिए और इसमें active noise cancellation भी आपको मिलने वाला है और IP 55 certified होगा तो water resistant और dust resistant होने वाला है और खास बात ये है कि इसमें आपको Dolby Atmos का support भी जो है मिलने वाला है सबसे बड़ी बात है दोस्तों इन earbuds की battery life की company का कहना है कि 38 hours तक की battery life यहाँ पर आपको मिलने वाली है हलाकि जो charging case के साथ इसकी life होगी लेकिन दोनों ही earbuds में आपको 7 घंटे तक की battery मिलेगी और 10 minutes की charging में यह earbuds जो है 5 hours तक का playback देने वाले है यहाँ पर single color है white color जो आपके सामने है लेकिन यह चीज मानने वाली है कि 7 hours का backup है 38 hours तक की battery life है means आप इसे 2 and a half time और 2-3 times आप इसे charge कर सकते हैं with the charging case तो दोस्तों battery life यहाँ पर improve की गई है आपको active noise cancellation मिलने वाला है तो काफी सारी चीज़े हैं जो previous generation के OnePlus Buds से in OnePlus Z 2 को different बना देती है हाला कि price company ने reveal नहीं कि लेकिन next month में आपको यह देखने को मिल जाएंगे इंडियन market में तभी price जो है सामने आएगा तो दोस्तों OnePlus Buds 2 आपको कैसे लगे आप मुझे comment section में बता सकते हैं अगर आपके कोई questions हैं तो वो भी आप comment section में हमें बताईए हम definitely से उनका reply करेंगे आज की वीडियो में इतना ही जल्द मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को subscribe करें इस वीडियो को like करें शेर करें और देखते रही है the tech pro